Welcome to next exam. आज हम शिक्षक भर्ती लिखित परीक्षा के बारे में डिस्कस करेंगे। कोर्ट का डिसीजन आने के बाद पीएनपी ने पहला ऑफिशियल नोटिस जारी किया है और क्या है इस नोटिस में, चलिए देखते हैं। पीएनपी यानी कि परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने 7 मार्च 2018 को ये नोटिस जारी किया है और इस नोटिस में ये बिल्कुल क्लियर कर दिया है कि यूपी tet 2017 की जो मार्कशीट सभी डाइट पर भेज दी गई थी उनको स्टूडेंट्स को न दिया जाए, यानी कि उन मार्कशीट को बांटा न जाए, क्योंकि आपको पता है कोर्ट का डिसीजन आया है कि जो 14 विवादित क्वेश्चन थे उनको बिल्कुल डिलीट करके बचे हुए 136 क्वेश्चन के बेस पर फिर से रिजल्ट जारी किया जाए, उसके बाद ही शिक्षक भर्ती लिखित परीक्षा कराई जाए। लेकिन अभी तक पीएनपी ने कोई ऐसा नोटिस जारी नहीं किया है कि 12 मार्च को पेपर होगा या नहीं होगा। जब तक पीएनपी इसी तरह का नोटिस जारी करके ये नहीं कह देता कि 12 मार्च को पेपर नहीं है, तब तक आप ये बिल्कुल न माने कि 12 मार्च को पेपर नहीं है। वैसे तो 99% चांस है कि 12 मार्च को पेपर अब नहीं होगा, क्योंकि कोर्ट ने ये बिल्कुल क्लियर कहा है कि पहले आप संशोधित रिजल्ट जारी करो, उसके बाद ही शिक्षक भर्ती लिखित परीक्षा कराओ। लेकिन पीएनपी के माइंड में क्या चल रहा है, वो अपने वकीलों के साथ क्या डिस्कस कर रहा है, अभी किसी को कुछ पता नहीं है। जब पीएनपी इसी तरह का नोटिस जारी करके ही कह दे कि 12 मार्च को पेपर नहीं है, तब आप मान लेना कि 12 मार्च को पेपर नहीं है। तब तक आप 12 मार्च को ही अपनी एग्जाम डेट मानकर अपनी तैयारी में लगे रहें। शिक्षक भर्ती लिखित परीक्षा के पूरे सिलेबस की वीडियोस और मॉडल पेपर हमारे इस चैनल पर अवेलेबल हैं। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और पूरे सिलेबस की पीडीएफ फाइल और मॉडल पेपर की पीडीएफ आप हमारे फेसबुक पेज से डाउनलोड कर सकते हैं। आप सिंपल फेसबुक पर सर्च करें NEXT EXAM, आपको हमारा पेज मिल जाएगा NEXT EXAM के नाम से। वहां पे आपको पूरे सिलेबस की पीडीएफ और मॉडल पेपर की पीडीएफ मिल जाएंगी। Thanks for watching.